हेलो दोस्तों, welcome to the HR classes. मैं प्रियंका। हम जो यूपी टेट और सी टेट के जो सीरीज़ कर रहे हैं हम उसका नेक्स्ट प्रैक्टिस कर, करेंगे। ये हमारा किसका होगा? साइकोलॉजी का होगा। साइकोलॉजी का प्रैक्टिस सेट करेंगे। तो स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। वीडियो को लास्ट तक देखना है पूरा, आपको बहुत हेल्प करेगा पेपर में। बिल्कुल हूबहू क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे पेपर में। लाइक शेयर ज़रूर करना और वीडियो कैसी लगी है ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों में, जो भी सी टेट का पेपर देने वाला हो सबको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है। तो स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो, आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। इरफान खिलौनों को तोड़ता है और उसके पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग-अलग कर देता है। आप क्या करेंगे? मतलब इरफान एक लड़का है जो खिलौनों को तोड़ता है और उसके पुर्जों को देखने के लिए, मतलब उसके पुर्जों को एक एक करके अलग-अलग करके देखता है। तो आप इसका क्या करेंगे? आप अपना इसमें योगदान कैसे देंगे? उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसका प्रोत्साहित करके और सही दिशा में संचारित करेंगे। उसे समझाएंगे कि खिलौनों को कभी तोड़ना नहीं चाहिए। इरफान को खिलौनों से कभी नहीं, कभी भी नहीं करने देंगे, खेलने देंगे, उस पर हमेशा नज़र रखेंगे। तो यहाँ खेलने देंगे आएगा, उस पर हमेशा नज़र रखेंगे। तो इसका सही आंसर क्या होगा? अगर कोई बच्चा ऐसे काम कर रहा है तो वो किसके द्वारा, किसकी वजह से करता है? कि वो अपनी उत्सुकता की वजह से करता है ये सारे काम। किसकी वजह से करता है? बच्चा जब अत्यधिक उत्साहित, उत्सुक तो जो होता है या प्रोत्साहित होता है, क्या करता है? उसी की वजह से खिलौनों को बार-बार तोड़ता है। किसकी? अपनी उत्सुकता की वजह से। वो देखना चाहता है कि आखिरकार अंदर इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे है, और उसका जो स्वभाव है कैसा है, जिज्ञासु है। कैसा स्वभाव है उसका? जिज्ञासु स्वभाव है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे? उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और प्रोत्साहित करके और सही दिशा में संचारित करेंगे। उसको बताएंगे कि ये ऐसे जुड़ता है, इसमें ये वाली चीज़ ये है, ये वाली चीज़ ये है। ज़्यादातर क्या होता है कि अगर बच्चा ऐसी हरकतें करती है तो मम्मी या घर का कोई भी बड़ा उसे डांट कर उसे ऐसा करने के लिए रोकता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। जो बच्चे का जो दिमाग चल रहा है ना ऐसे चीज़ों में, वो बहुत क्रिएटिव चीज़ें कर रहा है, तो ऐसा करने देना चाहिए। तो सोलह का राइट आंसर क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर सत्रह, बच्चे के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है। बच्चे के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है। शिक्षार्थियों को क्या पढ़ाना चाहिए और औचित्य स्थापित करने में, इस शिक्षार्थियों की अधिगम शैली को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, शिक्षार्थियों के सामाजिक स्तर को पहचानने में, शिक्षार्थी की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में। तो सब राइट आंसर क्या होगा इसका? जल्दी आंसर कीजिए। अब आर्थिक उससे शिक्षक को कोई मतलब नहीं है, तो इसका तो कोई मोल रहता ही नहीं है। उसकी सामाजिक पहचान को करने से ये भी नहीं होगा। शिक्षार्थी की अधिगम शैलियों को, अगर उसके सिद्धांतों को, विकास के सिद्धांतों को समझना है शिक्षक को, तो क्या है उसकी अधिगम शैलियों को समझना पड़ेगा, बच्चा सीखता कैसे, को प्रभावी रूप से संबोधित करना होगा। तो राइट आंसर क्या होगा? बी। सत्रह का राइट आंसर बी। आगे देखें कि क्वेश्चन नंबर अठारह, प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है, इसका अर्थ है कि, इसका अर्थ क्या है कि प्रत्येक जो विद्यार्थी होता है वो स्वयं में विशिष्ट होता है। हर कोई अपने आप में क्या होता है, यूनिक होता है, विशिष्ट होता है। तो प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है, इसका अर्थ क्या है? इन चारों ऑप्शनों में से आपको देखकर बताना है कि कौन सा जो है वो इसमें सटीक बैठेगा। सभी शिक्षार्थी के लिए एक समान पाठ्यचर्या संभव नहीं है। एक विषम रूपी कक्षा में विद्यार्थियों की क्षमता को विकसित करना असंभव है। कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यता, रुचि और प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। शिक्षार्थी ना तो कोई समान विशेषता होती है और ना ही कोई उनके लक्ष्य होते हैं। ये बिल्कुल गलत होता है कि कोई लक्ष्य नहीं होता या समान विशेषताएं सामान्य नहीं हो सकती, लेकिन लक्ष्य शायद हो सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट होता है। इसको अगर प्रदर्शित किया जाए, इसका अगर अर्थ निकाला जाए तो क्या होगा? कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं में, अपनी योग्यताओं में, अपनी रुचियों में, किसी को चाय पसंद होती है तो किसी को कॉफ़ी, किसी को आ, साइंस का काम करना अच्छा लगता है, होमवर्क करना है तो किसी को हिंदी का, तो किसी को जीएस का। तो ये क्या होता है, हर बच्चे की रुचियाँ भी अलग अलग और प्रतिभा भी अलग अलग होती हैं। कोई बेहतर करता है, कोई डाउन करता है, कोई कम रह जाता है, एक समान नहीं होती। तो राइट आंसर क्या होगा? सी। अठारह का राइट आंसर सी। कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं में, रुचियों में और प्रतिभाओं में क्या है, समान नहीं होते हैं। अठारह का राइट आंसर सी। उन्नीस देखेंगे, पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, यह कथन है। मतलब आपको अगर ऐसा कथन देखने को मिलता है जैसे जिसमें तुलना की जा रही हो, पुरुष को स्त्री से अधिक बेहतर माना जा रहा हो या स्त्री को पुरुष से अधिक बेहतर माना जाओ जा रहा हो, या फिर कुछ ऐसी चीज़ों को दर्शाया जा रहा हो जिसमें दोनों में भेदभाव हो रहा हो, तो वो चीज़ें क्या होती हैं, वो लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करती हैं। किसको? लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करती हैं, जेंडर वाइसनेस को। तो उन्नीस का जो आंसर होगा वो क्या होगा? का। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, क्रिस्टीना अपनी कक्षा को छात्र क्षेत्र भ्रमण पर ले जाती है। क्रिस्टीना नाम की एक टीचर है जो कि अपनी कक्षा को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाती है और वापस आने पर अपने विद्यार्थियों के साथ भ्रमण पर चर्चा करती है। यह किसकी ओर इशारा कर रहा है, किसकी ओर संकेत कर रहा है कि जो क्रिस्टीना है वो क्या करना चाह रही है? ये आप जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि क्रिस्टीना जो टीचर है वो करना क्या चाह रही है आखिरकार। सीखने के लिए आकलन, आकलन का सीखना, सीखने का आकलन और सीखने के लिए आकलन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जो क्रिस्टीना है, जो शिक्षिका है, शिक्षिका है वो ये चाहती है कि सीखने का आकलन कर रही है। वो किसका? सीखने का, सीखने का आकलन कर रही है और वो ये देखना चाहती है कि जब वो भ्रमण पर बच्चों को लेकर गई तो बच्चों ने क्या-क्या सीखा, क्या-क्या किया, उन्हें पुनः अगर कोई त्रुटि कर रहे हैं तो उन्हें सुधार सके, उन्हें सुधार सके, उनका आकलन कर रही है कि उन्होंने क्या सीखा। तो क्या होगा? बीस का सीखने का आकलन। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, मानव का विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है। निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है? तो आपको बताना है कि मानव विकास का सिद्धांत कौन सा नहीं है। मानव विकास का सिद्धांत कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है। सामान्य से विशिष्ट बिल्कुल है, जब पहले क्या है हम छोटी चीज़ों को फिर बड़ी चीज़ों को, यानी सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है, निरंतर चलता है विकास, अनुक्रम एकता भी रहती है, लेकिन जो प्रवृत्ति रहती है ये नहीं होगी। प्रवृत्ति मानव का विकास सिद्धांत नहीं होता है। और प्रवृत्ति का क्या होता है अर्थ, जो अगर प्रवृत्ति का निकालें तो क्या होता है? पुनः पुनः प्रारंभ करना। लेकिन जब वो जो मानव विकास होता है हम उसे पुनः प्रारंभ नहीं कर सकते, वह हमारी गर्भावस्था से लेकर अपने आप मृत्यु तक जीवन पर्यंत चलता रहता है। उन्हें ना तो पुनः स्थापित किया जाता है, वो अपने हिसाब से निरंतर क्या है चलता रहता है, सामान्य से विशिष्ट बोल सकते हैं, लेकिन प्रवृत्ति उसे पुनः स्थापित नहीं कर सकते। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? नहीं पूछा है और नहीं के लिए जो हमें गलत चुनना है तो क्या होगी? प्रवृत्ति। यही क्या होगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बाईस, निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य डैश में निःशक्त बच्चों के शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना है। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा।
बताइए क्या होगा जल्दी। निःशक्त बच्चों के लिए शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना डैश है। अगर निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा केंद्रों में शिक्षक, शिक्षा के अवसर अवसर जो उपलब्ध कराए जा रहे हैं वो किस वजह से कराए जा रहे हैं? तो किस वजह से कराए जा रहे हैं? ताकि बच्चा नियमित रूप से विद्यालय आ सके। किस वजह से? ताकि बच्चा नियमित रूप से विद्यालय आ सके, इसके लिए क्या कराए जा रहे हैं? ये सारे शैक्षिक अवसर जो है उपलब्ध कराए जा रहे हैं। आगे देखें क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सीखने के बारे में सही है? सीखने के बारे में यानी अधिगम के बारे में सही है, ये बताना है आपको। सीखने के किसी भी चरण पर पर चरण पर सीखना संवेगात्मक कारकों से प्रभावित नहीं होता है, ऐसा नहीं है। सीखना मूल रूप से मानसिक क्रिया है। सीखना क्या है? मूल रूप से मानसिक क्रिया है। मानसिक क्रिया नहीं है, सारे मानसिक शारीरिक ये सब में आता है सीखना। जब तक हमारा शारीरिक विकास नहीं होगा, हम शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं होंगे, तब भी हम सीख नहीं पाएंगे। बच्चों द्वारा की गई त्रुटियां या संकेत करती हैं कि किसी तरह का सीख ये कि किसी तरह का सीखना नहीं होना नहीं हुआ। ये तो ऑप्शन ही कुछ गड़बड़ सा लग रहा है। सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक रूप से सकारात्मक हो और शिक्षार्थियों को संतुष्ट करने वाला हो। ये बिल्कुल सही हो सकता है, ये बिल्कुल सही हो सकता है कि सीखने का सी जब बच्चा को जब बच्चे को अच्छा वातावरण मिलेगा तो क्या करेगा बच्चा, उसी में अच्छे से सीख पाएगा। जब उसे अच्छा वातावरण मिलेगा, प्रभाव मतलब जहाँ उसको रुचि मिल रही है, जहाँ उसको रुचिकर रुचिकर वातावरण मिल रहा है, तो वो उसमें क्या है जल्दी सीखेगा, अच्छा सीखेगा। जो संवेगात्मक रूप से सकारात्मक हो, नेगेटिविटी कम हो, ऐसे में शिक्षार्थी संतुष्ट होकर क्या है अच्छा सीखता है। तो इसका राइट इसका राइट आंसर क्या होगा? डी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। मूल्यांकन क्या होता है? एवैल्यूएशन। मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? यह निर्णय लेना कि विद्यार्थी को अगली कक्षा में प्रोन्नति, देखो अगर मूल्यांकन की बात हो रही है और खास करके बच्चे के बारे में हो रही है, शिक्षार्थी के बारे में हो रही है, छात्र के बारे में हो रही है, तो कभी भी प्रोन्नति को महत्व नहीं देंगे। निर्णय लेना या प्रोन्नति को महत्व नहीं देना, सीखने में होने वाली कमियों का निदान करना व उपचार करना। ये बिल्कुल हो सकता है कि बच्चा सीखने में कौन सी कमी कर रहा है और उसको हम कैसे सुधार सकते हैं। ये हमारा क्या है, ये शिक्षक का एक मेन उद्देश्य होना चाहिए कि बच्चा कहाँ तो गलती कर रहा है और उसको शिक्षक सुधार कैसे सकता है। ये क्या है उसका मेन मेन उद्देश्य होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बी। चौबीस का right answer B. Question number पच्चीस को देखेंगे। शिक्षा दी जो पहले सीख चुके हो, शिक्षा दी जाए जो पहले सीख चुके हो, ये थोड़ा यहाँ मिसप्रिंट है। शिक्षा दी जाए जो पहले सीख चुके हो, उसकी पुनरावृत्ति और प्रत्यय स्मरण में शिक्षार्थियों की मदद करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि मतलब उस जो बच्चा पहले से सीख चुका है उसकी पुनरावृत्ति मतलब दोबारा से स्मरण कराना शिक्षार्थियों की मदद करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि किसके लिए पूर्व बातों को दोहराने एक प्रभावी तरीका है। ऐसा नहीं है, यह शिक्षार्थियों की स्मृति को बढ़ावा दे बढ़ाता है जिसमें सीखना सुदृढ़ है। स्मृति को बढ़ावा नहीं देना है। यह किसी भी शिक्षा अनुदेशक के लिए एक सुविधाजनक अर्थ है, या शिक्षा जो कक्षा के अनुदेशक होते हैं उनके लिए सुविधा चीज़ें हों, जो सुविधा शिक्षक को दे रहा हो, ऐसी चीज़ें क्या है, ऐसी चीज़ें यहाँ हो ही नहीं सकती। लेकिन छात्र को सुविधा देने वाली चीज़ें यहाँ ज़रूर हो सकती हैं। नई जान की जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सीखने को समृद्ध बनाता है, ये हो सकता है। क्या हो सकता है कि अगर मैंने कुछ पहले सीखा हुआ है, जैसे मैंने पहले किसी काली चीज़ को देखा, काली चीज़ को देखा और मैंने जैसे मैंने काली बिल्ली को देखा, काली बिल्ली को देखा, काली बिल्ली को देखकर फिर अब मुझे पता है कि बिल्ली कैसी होती है, काली होती है, लेकिन फिर मैंने काले कुत्ते को देखा, काले कुत्ते को देखा। अब मैं इस काले कुत्ते को अगर मुझे जानकारी नहीं दी जाएगी पहले ज्ञान के द्वारा, दोबारा पुनः ज्ञान नहीं दिया जाएगा कि, तो फिर मैं इसको क्या काली बिल्ली ही बोलूँगी। लेकिन अगर मुझे ये बताया जाएगा ये काली बिल्ली थी और ये क्या है, काला कुत्ता है, तो नई जानकारी क्या है मेरी, पुरानी जानकारी से काला कुत्ता भी हो सकता है और काली बिल्ली भी हो सकता है। तो सीखने को क्या है, मेरे को समृद्ध कर देगा। मुझे फिर दो चीज़ों की क्या हो गई, जानकारी हो गई। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डी, पच्चीस का। छब्बीस, सृजनात्मकता, सृजनात्मक उत्तरों के लिए अवसर है, आवश्यक है। सृजनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है। क्या इंपॉर्टेंट है इनके लिए? मुक्त उत्तर वाली प्रश्नावली, एक अत्यंत अनुशासित क्लास, ऐसा नहीं हो सकता। अगर सृजनात्मकता को या सृजनात्मक उत्तरों को अगर महत्व देना है तो अनुशासन वाली क्लास को हम महत्व नहीं दे सकते।
प्रत्यक्षण शिक्षण व प्रत्यक्ष प्रश्न, ऐसा भी नहीं हो सकता कि बच्चा जब टीचर के सामने खड़ा हो तो वो अच्छे से क्या जवाब नहीं दे पाता। विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न, विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न अगर हम पूछेंगे, जैसे हमने पूछ लिया कि हमारी सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो बच्चा एक आंसर दे देगा, क्या है? गंगा। उसको पता है गंगा। तो क्या है ये सृजनात्मक उत्तर तो नहीं हुआ, फिक्स हो गया कि यही इसका आंसर है, आंसर है। तो विषय वस्तु से आधारित प्रश्न भी नहीं होंगे। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? मुक्त उत्तर वाली प्रश्न, मतलब प्रश्नावली। इसमें बच्चे को एक पेपर दे दिए या पेन दे दें और उसमें बच्चे को बोले कि अपने आप से कुछ भी लिखो, अपने आप से उत्तर दो कि इस चीज़ का आंसर कैसे हो सकता है। तो बच्चा क्या करेगा, अपने आप से उसके जो मन में होगा, जो वो उस पर लिख पाएगा, वो क्या करेगा, लिख देगा। तो राइट आंसर क्या होगा, सृजनात्मकता को अगर बढ़ावा देना है तो उसको मुक्त उत्तर वाली प्रश्नावली को देना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, शिक्षार्थियों को डैश के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए, प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। शिक्षार्थियों को डैश के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। अधिक से अधिक पाठ्य सामग्री, ये सहगामी क्रिया, अच्छा सहगामी कुछ गड़बड़ है, मैं हिस्सा लेने के लिए शिक्षक जो पूछ सकते हैं उन्हें सभी प्रश्नों के उत्तर या, याद करना तो कभी भी सही नहीं हो सकता। कक्षा के अंदर बाहर अधिक से अधिक प्रश्न पूछें, पूछने, समूह कार्य में दूसरे शिक्षार्थियों के साथ सक्रिय रूप से अंतःक्रिया करने में। तो बताइए जल्दी सत्ताईस का राइट आंसर क्या होगा। शिक्षार्थियों को डैश के लिए प्रोत्साहित नहीं करना, यहाँ क्या पूछा है, प्रोत्साहित नहीं करना, तो नहीं शब्द पूछा है तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, नहीं क्या कर रहा है, याद करने वाली जो प्रक्रिया है ये हम कभी भी इसके लिए बच्चे को बढ़ावा नहीं देंगे। याद करने के लिए क्या करेंगे, कभी भी बढ़ावा नहीं देखेंगे, बच्चों को सिखाएंगे, उन्हें क्रिएटिव बनाने के लिए, उन्हें उनका विकास करने, उन्हें सिखाने के लिए करेंगे, लेकिन याद करवाने के लिए क्या है, ये क्वेश्चन गलत हो जाए क्योंकि गलत ही पूछा है। तो क्या होगा क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का बी। अट्ठाईस, निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण नहीं है? रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण, रचनात्मक कार्य कैसे उपकरण नहीं है, ये जल्दी बताइए क्या होगा इसका। सत्र परीक्षा, प्रश्नोत्तरी खेल, खेल में तो रचनात्मक कार्य हो सकते हैं, मौखिक प्रश्न में भी हो सकते हैं, किसमें नहीं हो सकते हैं, तो किसमें नहीं हो, दत्तक कार्य में नहीं हो सकते, किसमें, दत्तक कार्य में।
क्वेश्चन नंबर उनतीस, विद्यार्थी के सीखने में जो रिक्तियाँ रह जाती हैं उनके निदान के बाद होना चाहिए। उनके निदान के बाद क्या होना चाहिए? मतलब सीखने में कोई रिक्तियाँ रह गई, कोई अगर बच्चा सीख कर भी कोई त्रुटि कर रहा है तो उनके निदान के बाद होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना। दोहराना तो कोई प्रक्रिया होगी नहीं इसकी कि दोहराने से अगर बच्चा दोहर अगर दोहराने से ही सीख रहा है तो बार बार चीज़ें दोहरा कर ही सब हो जाएगा। शिक्षार्थी और अभिभावकों अभिभावकों का या कोई मेन रोल नहीं है। अगर शिक्षक और विद्यार्थी की बात हो रही है तो अभिभावकों का या स्कूल की खासकर उपलब्धि के बारे में अभिभा इन दोनों की उपलब्धि से शिक्षक बच्चे का सीखने का क्या अर्थ है? समुचित उपचारात्मक कार्य, संघन अवश्य अभ्यास कार्य, ये भी नहीं होगा तो क्या होगा? समुचित उपचारात्मक कार्य क्या होगा? समुचित उपचारात्मक कार्य जो सबसे ज़्यादा उचित होगा उस उपचारात्मक कार्य को करेंगे कि बच्चा कैसे और किस तरीके की गलती कर रहा है और कैसे और किस तरीके से इसको बेहतर कर सकता है। तो क्या करेंगे, उसको समझेंगे और उसको बच्चे को समुचित उपचारात्मक कार्य करेंगे। तो उनतीस का आंसर क्या होगा? सी। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको ज़रूर लाइक करके जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सीटेट में आपको बहुत हेल्प करेगा। पेपर में आपको बिल्कुल ज्यों के त्यों क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। कैसी लगी क्लास ज़रूर बतानी है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और इसका आंसर दें। भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को देखना देखा जाना चाहिए। मतलब भारतीय समाज की जो बहुभाषिक, कोई तमिल का है, कोई यूपी का है, कोई राजस्थान का है, कोई पंजाब का है, तो उनकी क्या है भाषा भी अलग अलग होती है। इस भाषा को कैसे देखा जाना चाहिए विद्यार्थियों के सीखने के लिए अभिप्रेत करने हेतु शिक्षक योग्यता की चुनौती के रूप में, शिक्षार्थी के लिए विद्यालय जीवन को जटिल अनुभवों के रूप में बनाने के लिए कारक के रूप में नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि विद्यार्थी के जीवन को जटिल अनुभवों में, शिक्षक अधिगम प्रक्रिया में बाधा के रूप में, विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के रूप में ये हो सकता है। अगर उनको बच्चा जो भी है उसकी मातृभाषा में अगर उसको शिक्षा दी जाएगी तो उसकी शिक्षा क्या होगी, समृद्ध बनेगी। विद्यालय जीवन क्या होगा, समृद्ध बनेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डी। तो ये थी आज की क्लास। I hope आपको अच्छी लगी हो। क्लास अच्छी लगी हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही करेंगे। Thank you so much.